तो दोस्तो चीन ने भारत के खिलाब बहुत ही बड़ी चाल चली थी और पाकिस्तान को अपने परमाणू हमला करने में संपन्न आटलरी गन को सौप दिया था और यह जो गन है वो भारत के लिए बहुत ही बड़ा खत्रा बन सकती थी परन्तु अब भारत ने एक ऐसा हत्यान निकाला है जो की चीन और पाकिस्तान के सारे परमाणू हत्यारों को निगल जाएगी तो चली इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस खबर के बारे में बिस्तार से तो दोस्तो आज से लगभग तीन से चार महिने पहले की बात है जब यह खबर निकल के सामन आई थी कि चाइना की तरब से पाकिस्तान को अपने एस एच पंदरा नाम के होबिज़र को सौपा कया है और यह जो होबिज़र हैं वो 236 की संख्या में चाइना ने पाकिस्तान को दिये हैं अब दोस्तों यह जो होबिज़र हैं वो कोई आम होबिज़र नहीं हैं यह जो ह यानि आम जो हविज़र होते हैं जो भारत के पास हैं वो एक आम बारूद बाला गोला दागता है जब कि यह जो एसच 15 हविज़र है वो एक परमाणू गोला दागने में सक्षम है और चीन की तरफ से इस आटलरी को पाकिस्तान भेजने का मकसद था कि जब भारत और पाकिस् पाकिस्तान अपने परमाणू हत्यारों के चोटे चोटे गोले बनाकर इन होविज़र से पाकिस्तान भारत पर हमला करेगा और जो भारत के लिए बहुत ही बड़ा बिनासकारी साबित हो सकता था क्योंकि दोस्तों इस प्रकार के होविज़र भारत के पास नहीं है और पाक याने भारत को अपने दुस्मन देशों से किसी भी मामले में पीछे नहीं रहने देते, यदि कोई हत्यार हमारे पास नहीं है, तो उसकी काट अबश्च भारत के पास आ जाती है, और आज से कुछी दिन पहले आप सभी ने भारत के स्वाती रडार के बारी में तो सुनाई हो और इस रडार के माध्यम से जब भारत या पाकिस्तान या फिर भारत या चीन में किसी भी प्रकार की तनातनी बढ़ेगी, तो चीनी परमाणू हमला करने वाली जो होबिज़र तोपे हैं, उनको भारत की स्वाती रडार आसानी से पहले हैं डेटेक्ट कर लेगी, और इस स जटके के अंदर तबाह कर दिया है, वीडियो को लाच तक देखने के लिए आप सबे का बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद वनिमातरम